यदि आप किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, सिर्फ दो मिनट के भीतर में आप किसी भी स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं तो सिर्फ एक बार कागज पे उस स्त्री का नाम लिख करके ये vashikaran totka कर दीजिएगा। हमेशा हमेशा के लिए वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी और रात दिन आपको याद करेगी। मेरे प्यार भक्तों, बहुत सारे लोगों को लगता है क्या पता vashikaran होगा या नहीं होगा, क्यों हम बेकार के बातों में पड़े अपने समय को बर्बाद करें। मेरे प्यार पर भक्तों, जब प्यार में धोखा मिलता है, दिल टूटता है, प्यार छोड़कर चला जाता है, कोई स्त्री आपसे बात नहीं करती है तो बहुत ही बुरा लगता है, बहुत ही तकलीफ होता है, रातों में नींद नहीं आती है, यानी कि एकदम बेचैन हो जाता है, चाहे प्रेमी हो या प्रेमिका हो, ठीक है ना। तो आपको सिर्फ यहाँ पे दो से चार मिनट का समय देना है और यह vashikaran करके आजमाना है। चमत्कार खुद ब खुद देखिएगा और खुद बोलिएगा कि हाँ, ये vashikaran totka है। मेरे प्यार भक्तों, आज का जो vashikaran totka मैं बता रहा हूँ बहुत ही प्रचंड है, सिद्ध किया गया है और आजमाया गया है। इस vashikaran totka का प्रयोग जैसे ही एक बार आप कीजिएगा, पल भर में वो स्त्री आपके प्यार में दीवानी होकर आपके पीछे पीछे घूमना शुरू कर देगी। सिर्फ कागज के ऊपर में उस स्त्री का नाम लिखना है जिसको अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, प्लस का चिन्ह देकर के अपना नाम लिखना है। थोड़ी सी मात्रा में चावल यानी कि अक्षत और एक इलायची लेकर के इस vashikaran totka को कर देना है। सिर्फ दो मिनट का समय लगेगा, दो मिनट से ज़्यादा समय नहीं लगेगा और हमेशा के लिए आपका vashikaran हो जाए, ठीक है ना। मेरे प्यारे भक्तों, यदि आप चाहते हैं मन चाहे स्त्री को वश में कर ले, मन चाहे स्त्री से शादी करे, प्यार में धोखा मिल गया है, प्यार छोड़कर चला गया है, प्यार दो महीने से बात नहीं करता है, चार महीने से बात नहीं करता है, छः महीने से बात नहीं करता है, चाहते हैं कि वह प्यार खुद ब खुद आपके पास आए, आपसे बातें करे, जो आपका प्यार वह स्त्री आपके नंबर को ब्लॉक की है, खुद ब खुद आपके पास फ़ोन करे, तो आप ये vashikaran totka सिर्फ एक बार जरूर कीजिएगा। चलिए बताते हैं कैसे करना है। उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने भी रहेंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यार भक्तों, सबसे पहले आपको एक भोजपत्र कागज़ लेना है या सादा कागज़ लेना है। ऐसा कागज़ लेना है जो कि साफ सुथरा हो, शुद्ध हो, ठीक है ना। कागज़ लेने के बाद में आपको करना क्या है, सबसे पहले उस स्त्री का नाम लिखे, उसके बाद में प्लस का चिन्ह दे करके अपना नाम लिखें। जैसे ही नाम लिखिएगा आप क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, नीचे में आपको इस प्रकार से बनाना है जैसे कि हम बना रहे हैं। जैसे ही बनाइएगा उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। इस इलायची को हम साइड में रखते हैं, चावल को वहाँ पे मैंने साइड में रखा हुआ है। पहले आपको इस पर टोटका करना है, उसके बाद में चावल और इलायची का प्रयोग होगा, ठीक है ना। चलिए बताते हैं।
सबसे पहले मेरे प्यार पर भक्तों ध्यान दीजिएगा, आपको कागज़ के ऊपर में इस प्रकार से बनाना है। बनाने के बाद में आपको यहाँ पे त्रिशूल का चिन्ह बनाना है, यहाँ पे त्रिशूल का चिन्ह बना देना है, ठीक है ना। और यहाँ पे भी त्रिशूल का चिन्ह बना देना है। जैसे ही त्रिशूल का चिन्ह बनाइएगा, आप बीच में सबसे पहले यहाँ पे क्लीम लिखें। क्या लिखें? क्लीम लिखें। क्लीम लिखने के बाद में इस प्रकार से तिरछा करेंगे कागज़ को और यहाँ पे लिखिएगा, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे काम देवाय। क्या लिखिएगा? काम देवाय। काम देवाय जो है वशीकरण, यानी कि कामदेव गुरु वशीकरण के गुरु थे, ठीक है ना। इनका नाम यहाँ पे लिखना है और इसको इस प्रकार से पलट करके यहाँ पे अमुक नामना, क्या लिखना है? अमुक नामना। उसके बाद आपको पलट करके नीचे में लिखना है, ध्यान से देखिएगा, कामाक्षी, कामाक्षी देवी। जैसे ही लिख दीजिएगा आपका काम पूरा हो जाएगा। आप करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। जैसे ही इस प्रकार से बना दीजिएगा, आपको करना क्या है, आप एक इलायची लेना है। इलायची को लेकर के सबसे पहले आप अपने मन में इस तीनों नाम को बोल करके, जो कि यहाँ पे कामदेवाय, अमुक नामना और यहाँ पे कामाक्षी देवी लिखा गया है, तीनों नाम को बोल करके फूंक लगा करके इसको बीच में रखना है। जैसे ही बीच में रख दीजिएगा, आपको थोड़ी सी मात्रा में अक्षत लेना है, यानी कि चावल लेना है। और लेने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। आप इसके ऊपर इस प्रकार से छिड़क दीजिएगा। चावल को क्या कीजिएगा, छिड़क दीजिएगा। छिड़कने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। आप अपने मन में एक इस मंत्र को बोल दीजिए, जो मंत्र मैं बताने जा रहा हूँ। ये बहुत ही छोटा सा मंत्र है। जैसे इस मंत्र को बोलिएगा, इस कागज़ को अपने सामने रख करके, इस टोटके को कर करके, उसके बाद में आपका प्यार वह स्त्री जहाँ भी रहेगी आपके प्यार में तड़पना शुरू कर देगी। रात दिन आपको याद करेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे बस आपको प्यार का अपने उस स्त्री का नाम लिखा रहना चाहिए, ठीक है ना। मंत्र इस प्रकार से है। मंत्र हम यहाँ पर लिख देते हैं। सबसे पहले मंत्र है ओम ह्रीं ह्रीं वसम वसम स्वाहा। इस मंत्र का प्रयोग आपको करना है। मंत्र देख लीजिए, ओम ह्रीं ह्रीं वसम वसम स्वाहा।
इस मंत्र को बोलना है, इस कागज़ को अपने सामने में रख करके मंत्र को 108 बार बोलना है, ज़्यादा नहीं बोलना है। और मंत्र बोलते समय आपको आपका ध्यान इस इलायची पे लगाना है, दूसरे जगह ध्यान भटकाना नहीं है। कोई भी बीच में रोके टोके बात करे, आपको बात नहीं करना है। जैसे ही मंत्र पूरा हो जाएगा, इस कागज़ को इस प्रकार से मोड़ दीजिएगा। ध्यान दीजिएगा इलायची बाहर ना निकले। जैसे ही मोड़ दीजिएगा, आप इस कागज़ को इलायची सहित ले करके किसी भी बहते हुए पानी में तुरंत उसी समय बहा दें। जैसे ही बहाइएगा, आधे से एक घंटे के भीतर भीतर में आपको खुद मालूम चल जाएगा। जिसके लिए आपने vashikaran किया हुआ है वो आपके प्यार में बेचैन होकर खुद आपसे मिलना चाहेगी, आपसे कांटेक्ट करना चाहेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी, रात दिन आपके लिए तड़पेगी, हमेशा आपको याद करेगी। जो प्यार छोड़कर गया है, रूठ गया है, बात नहीं करता है, नंबर ब्लॉक कर दिया है, वही प्यार आपसे माफ़ी मांगेगा, आपके लिए तड़पेगा और आपके पास वापस आएगा। बस आपको करना है सही तरीके से। यदि आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और घंटी को जरूर दबाइएगा, ताकि हम जितने भी आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।